तो यहां पर हम आपको एक चोटी सी बात बताना चाहूंगा, जहां से मेरी बात को सनो, क्या, कि होता क्या है, सिर्फ ऐसे question के अंदर नहीं, कई questions के अंदर ही होता है, कि हम question को one go में solve कर शकते हैं, बट exam के अंदर क्या होता है, exam के अंदर होती है nervousness, यह लाजमी है, ऐसा कोई इनसान नहीं बना आज तक, जिसको perform करना हो कहीं पर और वो नर्वस ना हो, नौर्मल आदमी नर्वस होते हैं, तो आप भी नर्वस होगे, तो जब वो नर्वसनेस होती है, तो दो तरह के student है, एक तो है student one, student one और एक है student two, तो student one ने क्या किया, इस equation का example ले लेते हैं, और यह हर equation पर लागू होता है, student one ने क्या किया, इस question को पड़ा, थोड़ इसी शानती से कर रहा है, इस question को किया जा सकता है, माल लो 15 second में, 20 second में, कोई भी example ले लो, माल लो यह question जो है, यह 20 second में किया जा सकता है, जब आप घर पर solve करोगे, लेकिन एक्जाम में nervousness है, तो student one ने क्या किया, इसे 20 की बजाए इसे 25 second में solve किया, मैं example ले रहा हूँ, चाहिए आप इसे 20 में करो, 15 में करो, 30 में करो, I am just taking an example, student one ने इसे 25 second में क्यों किया, क्योंकि वो paper में गलती भी नहीं कर सकते हैं, थोड़ा सा श्यानती से कर रहा था, तो उसको थोड़ा सा time लग गया, देखो, one fourth, 25% ज्यादा time लग गया, लेकिन student two nervous है, और उसको क्या है, कि उसको exam के अंदर time बचाना है, उसको पता है, यह question उसे आता है, तो यहाँ पर उस गलत आ गया, कहीं पर plus की जगा माइनस हो गया, कहीं पर division इसने पहले कर दिया, ओव से, थोड़ी सी जल्दबाजी कर दी, तो answer गलत आ गया, अब आपको क्या लगता है, यह student इस question को छोड़ कर जाएगा, नहीं जाएगा छोड़ कर क्यों, क्योंकि आता तो है, इसमें है क् यह फिर से लगा, कि यार यह भी गलत हो गया, इसने फिर से, हमा लो 15-16 सेकंड लिए 17 सेकंड लिए, फिर से गलत हो गया, क्योंकि 15 सेकंड का question तो है नहीं है, तो भी सेकंड का, अगर नॉर्मल तरीक कैसे करें, speed fast आप 15 में कर सकते हो, बड़ जल्दबाजी में गलती हो र जाए, 30 सेकंड लिए, अब यह इसने 25 सेकंड क्यों नहीं लिए, क्योंकि अभी यह ड्रा हुआ है, कि बार बार गलती हो रिए, बिल्कुल केरफुली कर रहा है, तो टोटल कितना टाइम ले लिया, एक मिनट, इसने कितना लिया, 25 सेकंड, ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट क करने कि इसको भी उतनी नोलेज है, फिर इसने ऐसा क्यों किया, ऐसा इसलिए किया, क्योंकि एक तो इसको हट बड़ा हट हो गी थी, इसको जल्दी तियारी करनी है, और आजगल स्टूडेंट्स का माइंड सेट है, कि 10 सेकंड में क्योशन को उड़ा देंगे, 20 सेकंड में क इक सेकंड कीमती है, एक सेकंड कीमती तो है, बट वो कीमती तभी है न, जब उसको कहीं काम की जगह पर लगाएं, उसको इन जगह लगा दोगे, तो उसको कीमती का क्या करें, रुपीय किमती है तो रुपियों का अगर गौबर करीद के लाओगे तो उस किमत का क्या करें समस्रेव ऐसी चीज़ कर लाओगे तो समय किमती है बट हमें एक्जाम के अंदर थोड़ा सा काम रहना जरूरी है तो आप जब भी प्रैक्टिस करते हैं अब आप बोलोगे सर एक्जाम में काम रहना तो जरूरी है बट जब हम घर पे हैं तो अब हम ऐसा क्या करें कि हम एक्जाम में काम रहें तो आजकल क्या है? आजकल ओन्लाइन हम यूटीव पर पढ़ते हैं, Veronika देखते हैं स्टूड़ेन्ट तो वहां पर टीचर उनको 30 second का टाइमर दे देता हैं, 45 second का टाइमर दे देता है, तो वहीं से उनको आदत हो जाती है यहाँ हाँ 45 सेगन में करना है ऐसे वही प्रुण को आदत हो जाती है वहीं से काम ने इसकी आदत नहीं होती जब भी आप चीज़े सीखते हो ना तो कहीं पर भी ऐसी जगह मत सीखो जहां पर हडबड़ी में आपको सीखना पड़ रहा है शीखते वक्त हमेशा टेक यूर टाइम जब क्वेशन आप सीख रहे हो परसेंटेज सीख रहे हो ट्रिग्नोमेटरी सीख रहे हो तो दोस्त उस दिन जिस दिन आप सीख रहे हो उस द त्यारी करनी है, दिरे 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 टाइम कम होगा, दिरे दिरे स्पीड बढ़ेगी, लेकिन स्टुडेंट सोचते हैं पहले दिन से ये क्वेस्टन तो मैं करूँगा, जी 30 सेक्ड़ में, नो, एक्जाम नहीं करें कोगा दोस्त, अगर मेरी बात को आप समझ पा रहे हो तो, सिरिसली दिल पेर लो इसी बात को, सीखते वक्त हमेशा काम रहना है, कभी भी टाइम को देखना ही नहीं है, कभी भी नहीं देखना, हमने ऐसी हैबिट बनानी है कि हम एक बार क्वेशन के अंदर से निकलें, बेसक से हम दो सेक्ड़, तीन सेक्ड़, चार सेक्ड़, दीबार कोई गलती हो जाती है मैं अच नहीं करता जब मेरा उतर भी कई बार मैं अच नहीं होता तो मेरे को ये दुख नहीं लगता कि भाई या अच्छा ये मेरे को equation नहीं आता आता मैं आपने equation को कम टाइम में नहीं करना आपने पहली बार में करना है तो इतने अटेंटिव रहो कि पहली बार में क्वेस्चन हो साई पहली बार में क्वेस्चन हो साई Hello dear, मेरा नाम है भुतेश पाल सुहाग और मैंने ये सारे एक्जाम्स क्लियर किये हैं SSC, CDS और Railway एक्जाम्स के लिए मेरा एक Maths Course है जहाँ पर मैं totally relevant और full syllabus तो cover करता ही हूँ लेकिन साथ में animation का use करते हुए हर एक concept की complete visualization भी करवाता हूँ और fast calculation और mental calculation को build करने के लिए उस course के अंदर ये सारे features हैं तो अगर आप उसमें enroll करने के लिए interested हो तो इस video के description से आप Even Coaching Center की Android app डाउनलोड कर सकते हो या फिर इस mobile number के उपर call कर सकते हो आखिर मैट्स को हम boring वे से क्यों पड़े इसको interesting क्यों न बनाया जाए